तो दोस्तों आज का विडियो थोड़ा सा अलग टाइप का होगा अभी पिछले तीन-चार दिन से जब से डाइनमो गेमिंग ने वन मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किया है तो उसके बाद से काफी सारे यूनों पबजी प्लेयर्स जो की PC प्लेयर्स हैं एंड एमुलेटर प्लेयर्स के बीच में कुछ टकरा टाइप का चल रहा है लोग एक दूसरे को चैलेंज दे रहे हैं I think Sick Warrior और राका गेमिंग ने राका जोन गेमिंग ने बोला पबजी PC केलो और समॉलर चैनल जो ने कुछ कॉंट्रवर्सी गेमर और सम गाइस तर इसने बोला कि मोबाईल पर आके गेम खेलो तो गाइस I just want to put some of the perspective क्योंकि I think मैं जो हूँ मैं काफी दिनों से गेमिंग से associated हूँ आप मेरे चैनल का वीडियो एक देख सकते हो जहां पर मैंने PUBG PC के ओपर जो टिप्स बनाये थे वो लोगों ने काफी पसंद किया है So I think because I have that experience जहां पर मैंने PUBG PC, PUBG Mobile and PUBG Mobile on Emulator तीनों पर considerable time spent किया है तो I just want to put up some facts की क्या हो क्या रहा है और क्यों लोग एक दूसरे को ऐसे challenge फेक रहे हैं अगर जानना चाहते हो तो देखते रहे हो यह वीडियो और वीडियो से याद है दोस्तों अगर तुम लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करो and click करो notification bell पे ताकि मेरे किसी भी वीडियो का notification सबसे पहले आप लोगो को मिले और आप मेरा एक भी वीडियो ना मिस करें फिर मिलते हैं stay tuned press the bell icon on youtube app and never miss any update from tech tube light तो जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं आप लोगो का स्वागत है मेरे चैनल tech tube light पे मैं हूँ professor tech and मैं बनाता हूँ pc hardware gaming and tech यान related videos जिंदी में मेरे चैनल को subscribe करें and share करें अगर वीडियो पसंद आए तो facebook page का and twitter account का link आपको नीचे description में देख जाएगा जहां मैं सबसे पहले अपने videos को post करता हूँ so you guys can go and check it out so चलिए अब बात करते हैं आज के main topic के and वो है pubg pc players and pubg pro emulator players के वीच में जो नातक चल रहा है उसका कहानी so guys just to give you a brief background history मैंने pubg pc पे करीब 600 घंटे spend की हैं जब से PC बीटा स्टेट में ता तब से लेकर अभी तक and करीब करीब 400 सच साड़े 400 घंटे मेरे PC emulator पे यानी mobile game जो है वो emulator पे भी हो रखे है साथी pubg mobile पे भी मैं game खेला हुआ है but I have never been too interested in that because of a simple reason कि I can't play मैं मेरे को pubg mobile मेरे लिए काफी टफ है और मेरे लिए handle नहीं होता है वो because it's too tough pubg mobile अगर आप mobile पे खेलो तो pubg mobile जो लोग mobile पे खेलते हैं hats off to them and you guys are really doing good तो अगर आप लोग stream करना चाहते हो अपने gameplay का तो मैंने अभी अभी एक video बनाए you can guys can go and check that out तो guys अब थोड़ा सा baseline में जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि मैंने कितने घंटे spend किये हैं इन सब चीजों पर समझ सकते हो कि मैंने अपने life के काफी सारे घंटे gaming में बिता दी हैं तो एक important चीज जो मैं आप लोगो बताना चाहता हूं and उसी के ओपर मेरा सारा का सारा जो analysis है वो सारा आएगा सबसे पहले उसके लिए बात करेंगे kill to death ratio की तो guys kill to death ratio is आप कितने मारते हैं and उसके ratio है कि आप कितना मरते हैं so if my kill to death ratio is 1 इसका मतलब मैं अगर मैं एक बार मरता हूं तो मैंने एक player को मारा है it is as simple as that तो मेरा जो PUBG emulator पे kill to death ratio है that is 3.72 so हर गेम में whenever I die उससे पहले on an average अगर आप देखें तो 4 लोगों को मैं टपका चुगा हूं अब बात करते हैं PC PUBG की तो guys PC PUBG में कुछ bugs ते कुछ issues ते जिसके वज़े से मैंने वो game खेला बंद कर दिया and मैंने last season में भी बहुत जादा नहीं खेला था however weekendy में आपके आने के बाद I have started playing it again so मेरा जो total ratio मेरको जो भी उसके data मेरको दिखा that was quite interesting because मेरा kill to death ratio PUBG PC में is around 0.38 तो guys 0.38 kill to death ratio का मतलब यह है कि करीब approximately हर तीन game में मैं एक बंदे को मारता हूँ so जहां मैं emulator पे हर गेम में 4 लोगों को मार रहा था PC पे हर तीन game में I can मेरा जो skill है उसके साब से मैं सिर्फ एक ही बंदे को मारता so यह जो difference है यह around अगर आप देखोगे तो 16 times better खेल रहा हूँ मैं on a given moment emulator पे rather than the PC now let's इस topic के उपर हम लोग बिलकुल end में बात करेंगे जब हम लोग facts के बार में कुछ बात करेंगे however now what we'll decide is की emulator players का matchmaking pool कैसे होता है and why it is so not good जैसे ही आप या आपके टीम में एक बंदा emulator use करता है आप लोग को emulator pool में fake दिया जाता है जहां पर either एक बंदा emulator मतलब अगर चार लोग की टीम है तो एक emulator पर तीन mobile players हो सकते हैं या फिर चारों के चारों emulator players हो सकते हैं तो अगर आपके टीम में सिर्फ एक ही emulator वाले बंदा है और आपके अगेंस्ट वाली जो टीम है उसमें कर चारों emulator वाले बंदें तो यू गाइज और अफकोर्स इन डिसद्वांटेज सेम चीज अगर मेरे टीम में चार emulator वाले प्लेयर हैं और मेरे सामने अगर एक भी टीम आती है जिसके अंदर दो emulator दो mobile या तीन emulator एक mobile है तो अफकोर्स बिकम एजी प्रेय फॉर मी तो यह जो mismatch है मैच मेकिंग का यह काफी इशू है और वाट आयम होपिंग इस की जो mobile प्लेयर्स होते हैं जो प्रॉपर टाइप सिफ चारो के चारो प्लेयर्स मोबाइल टीम में खेल रहे हैं देयर नेवर एंगेज़ विब इस emulator फ्लेयर्स वह एक प्यॉर पूल है तो अगर कोई बंदा 1v4 खेल रहा होगा सिर्फ mobile तो उस बंदे को इस ग्रूप मैच में डाला जाएगा अगर एक भी बंदा emulator पे खेल रहा है तो आप उस पूल में आ जाते हैं वहाँ पे everything is fair in the game So guys, now we need to discuss की emulator का फाइदा क्या-क्या है And उसके लिए अगर तुम लोग देखना चाहते हो तो मैंने करीब 6-7 महीने पहले एक वीडियो बनाया था तो वीडियो पे तुम लोग देख सकते हो जहां पे मैंने आप लोग को बदा थे कि PUBG emulator पे खेलने का फाइदा क्या-क्या हो You guys can go and check it out However, जो basic basic advantages जो हमको मिलता है emulator पे वो है कि we don't need a lot of accuracy because of hitbox तो PUBG mobile के hitboxes हैं वो बहुत ही जादा divided नहीं है अगर तुम लोग 400 meter दूर से एक बंदे का head आपको दिख रहा है और आप no scope करके भी उसको मारोगे तो 99% chance है कि you will have a good accuracy and good hit However, PC में hitboxes जो हैं वो काफी divided हैं And because बहुत जादा data जाता है PC का game 17GB का है ये game देड़ जी भी का है So a lot of data is calculated before hitboxes को calculation हो सके So that is why you need a lot more accuracy in PUBG PC rather than PUBG mobile emulators Second चीज़ जो फाइदा देता है वो है better audio यानि कि PUBG mobile का जो audio है अगर आप 7.1 surround system के साथ खेल रहे हैं जैसा मैं खेलता हूँ तो you get a lot of advantage Because तुमको exactly पता होता है कि बंदा आ कहां से रहे And ये चीज़ जो है जब आप in-game हो आपको पता निये बंदा का है But अगर उसकी गोली आपको थोड़ा सा भी हिट करती है So you get a general direction Because एक हिट था है आपको PUBG mobile पे So वो किया गया है ताकि mobile players को थोड़ा सा easy पड़े कि enemy किस तरफ है and they get a fair chance However जब आप यही चीज़ इमूलेटर पे करते हैं So you don't get a fair chance You get a lot of advantage Because तुमको पता है कि वो बंदा उधर है And वहां तुम अपनी AWM जो है गुमा के सीधा उसके सर पे मारो And it's you know knockout So this is one more advantage तीसरा है auto pickups जो कि बहुत एक बड़ा advantage है Because PUBG PC में आदे टाइम तो तुम configure करते ही लगा दोगे मतला ऐसा होगा कि तुमारे पास scope है और तुमने लगाया नहीं है तुमारे पास gun है auto वाली और वो single पे हो रखा है तो ये छोटी-छोटी चीज़े जो है ये PUBG Mobile में आई नहीं So you gather around कि सारा जो गेम है वो दिमाग जो है वो गेम पर ही रहता है आपका इन सब चीज़ों में लगता नहीं है चौता है इंडिया में एक फाइदा यह है कि PUBG Mobile खेलने वाले बहुत जादा है rather than PUBG PC इसका एक stat तुम को screen पर देख रहा होगा तो इंडिया में total mobile users जो है that is around 78% and बाकी के जो PC users है that is around 22% तो चार गुना जादा आपको एक player base मिल रहा है and जादा तर लोग के पास PUBG Mobile है तो if you do a sub game and everything तो आप लोग के पास जादा subscribers बढ़ेंगे because they also want to play so that's cool and finally जो सबसे बड़ा जो मैंने फाइदा आपको बताया जादा audience है जादा following है and इससे आप जो है अपने subscribers को बढ़ाते है so there is nothing wrong with this आप एक YouTube channel चला रहे हो आपने subscribers बढ़ाये है and आपको advantage मिलता है PUBG Mobile को emulators पेखेलने पर there is no problems with that now लोगों को problem क्या आ रही है यहाँ पे people are telling की जो बंदा emulator पेखेल रहा है वो pro है की नहीं so guys he is not a pro first of all because he is playing on emulator वो भी एक mobile game now इसका जो facts है जो मैं पेश करूंगो इसके बाद that is the reason I am telling that they are not a pro player but just because it's a bit easy तो खेलने में थोड़ा असान हो जाता है so guys PUBG emulator जो है जो लोग PC पे खेलता है उनको accuracy and movement का plus जो bot kills का जो मिलता है शुरू में advantage वो काफी जादा होता है तो आपके generally kills if you are playing on emulator it will be more than 10 आपने कभी PC पे game खेला हो और उसके बाद आप emulator पाके खेलोगे it's very easy the reason is that second अगर आप एक emulator वाली lobby में खेल रहा हैं उनके मकाबल है third now because the game is PUBG तो the concept of survival and the mechanics of the game is same in PC और mobile और emulator तो आप जो भी पंडे लगाओगे वो PC पे भी काम करेगा and emulators पे भी काम करेगा and mobile पे भी काम करेगा however जो basic mechanics है जो game के जैसे कि auto pickup, hitbox दिखाना and hitbox का छोटा होना या बड़ा होना वो जो है वो kind of छोटे-छोटे advantages देखा आपको mobile players जो emulator पे गहलते हैं उनको they will play better because of that and because this game is for mobiles emulators definitely needs lot of less skills and जो कि तुम लोग मेरे stats में देख सकता है I don't want to point it on any other YouTube channel आप मेरे stats देख लो आपको समझ में आ जाएगा कि why is this happening so guys finally what I wanted to tell you कि यार अगर YouTube channel बढ़ाना है no problem you can grow your subs you can grow your channel you can earn a lot you can have a good name that is no problem and that should be there however the only problem I feel is कि you know Shroud and Dr. Disrespect Choco Taco gamers community में इनका नाम इसलिए है because they are very good PUBG PC players और they are players जो कि PC पे games किलते हैं जिनके skins में there is some doubt or something because I don't think ये लोग कभी जाके emulator पे खेलेंगे और बोलेंगे कि we are the gods and something like this and I don't think because you guys are playing on emulator तो Bluehole आप लोग को कभी बुलाएगा Bluehole नहीं Tencent आप लोग को बुलाएगा Pro Mobile Championship में because you guys don't play जहां पे उसको खेलना चाहिए so there's no hate to anybody or no need to you know मेरे को जज़ करने का जरुवत नहीं है जो है वो है it is as simple as that and I think these are all the reasons जिसकी वज़े से PUBG PC players and PUBG mobile players and emulator players के बीच में there is a difference and गर देश हो रहा है so guys जो PUBG PC वाले हो don't worry तुमारा भी देन आएगा अगर gaming community ने तुम लोग को support किया तो you guys will also grow and Dynamo and other pro emulator players है guys तुम प्रो बनो YouTube में earn करो there is no problem with that but the issue is you have to understand it's a mobile game जो कि आप लोग PUBG emulator पे खेल रहे हो तॉप लिग पे जाना because you have to invest a lot of time no problems with that but at the end of the day अगर आप PC में खेलो तो आप टोप 10 में पहुँची नहीं पहे हो it is as simple as that so there's that तो I guess आप लोगों में से काफी लोगों को यह analysis जो है यह सही लगा होगा काफी लोगों को नहीं लगा होगा बताओ मुझे comments में कि सही लगा या नहीं लगा and इसी बात पर फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में stay awesome, stay safe, stay sexy, peace out